गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, आज हम देखेंगे परमाणु क्रमांक क्या होता है और उस पर आधारित कुछ सवाल, ठीक है। तो देखो, कोई भी एटम होता है, उस एटम के अंदर नाभिक होता है। किसी एटम के अंदर क्या होता है? नाभिक होता है। और इस नाभिक में न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन पाए जाते हैं, ये तो आप जानते ही हैं, ठीक है। तो जितनी प्रोटॉन की संख्या होती है उसे हम परमाणु क्रमांक कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम? परमाणु क्रमांक कहते हैं, ठीक है। तो यही लिखवाया है मैंने, कॉपी में नोट कर लेना जो भी मैं लिखवा रहा हूँ, ठीक है। किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को उसका परमाणु क्रमांक कहते हैं और इसे हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। तो परमाणु क्रमांक क्या है? प्रोटॉनों की संख्या। तो परमाणु क्रमांक को हम Z से रिप्रेजेंट करते हैं, परमाणु की संख्या को हम P से रिप्रेजेंट करते हैं। तो Z equal to P, अर्थात किसी भी तत्व का, किसी भी परमाणु का जो भी परमाणु क्रमांक होता है वो प्रोटॉन की संख्या के बराबर होता है, ठीक है। अब कहें dervhman sankhya क्या है या द्रव्यमान भार क्या है, ठीक है, या एटॉमिक मास, ए एम में लिख दिया है एटॉमिक मास क्या है। तो देखो, कोई भी जैसे कि परमाणु होता है उसके अंदर क्या होता है? नाभिक, और नाभिक में क्या पाया जाता है? न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन, ठीक है। तो न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन की संख्या के योग को हम क्या कहते हैं? dervhman sankhya कहते हैं, ठीक है। न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन की संख्या के को क्या कहते हैं हम? dervhman sankhya कहते हैं। तो यही लिखवाया है हमने, देखिएगा। किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित, किसी परमाणु किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों व न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को हम परमाणु भार कहते हैं या dervhman sankhya कहते हैं। क्लियर? तो देखो बच्चों, परमाणु भार बराबर क्या है? प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन। इसको हम शॉर्टकट में ऐसे लिख सकते हैं, A M equal to P plus N, ठीक है। अब देखते हैं इस पे आधारित कुछ प्रश्न। तो पहला क्वेश्चन है, कोई तत्व सी जिसमें प्रोटॉन छः हैं और न्यूट्रॉन भी छः हैं, तो बताइए इसका परमाणु क्रमांक क्या होगा। ठीक है बच्चों, तो अब भी हमने फॉर्मूला पढ़ा है कि परमाणु क्रमांक, परमाणु क्रमांक बराबर किसके होता है, मतलब Z equal to किसके होता है? P के। तो इसमें प्रोटॉन की संख्या छः दे रखी है, है ना। ये देखो प्रोटॉन संख्या कितनी रखी है? छः। तो Z equal to कितना हो जाएगा? सिक्स। तो परमाणु क्रमांक कितना आ गया? सिक्स, ये लिख रखा है, ठीक है।
उसके बाद देखो इसमें न्यूट्रॉन की संख्या छः है, तो हमने परमाणु क्रमांक तो ज्ञात कर लिया, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो देखो कोई भी परमाणु होता है कैसा होता है? उदासीन होता है। कोई परमाणु कैसा होता है? उदासीन होता है। उदासीन तब होगा जब प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या कैसी हो? बराबर हो। तो जितने प्रोटॉन होंगे उतने ही इलेक्ट्रॉन होंगे, अर्थात इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी? इलेक्ट्रॉनों की संख्या हो जाएगी छः, मतलब प्रोटॉनों की संख्या बराबर इलेक्ट्रॉनों की संख्या ही होती है। तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी आ गई? छः। ठीक है, तो मैंने लिख रखा है यहाँ इलेक्ट्रॉनों की संख्या छः। अब आती है परमाणु भार की बात कि परमाणु भार कितना होगा। ठीक है, तो हम जानते हैं परमाणु भार equal to atomic mass equal to N plus V बताया था हमने, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉनों का योग। तो न्यूट्रॉन कितने रखे हैं? छः, प्लस प्रोटॉन कितने दे रखे हैं? छः, तो कितना आ गया? बारह। तो एटॉमिक वेट या एटॉमिक मास कितना आ गया? बारह आ गया, ये लिख रखा है हमने। ठीक है, तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किसी तत्व का परमाणु क्रमांक बारह है वह छः न्यूट्रॉन है, तो बताइए कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी। ठीक है, तो इसमें दे रखा है, क्या दे रखा है? गिवन that परमाणु क्रमांक दे रखा है बारह, न्यूट्रॉनों की संख्या दे रखी है छः, तो हमें बतानी है इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी। ठीक है, तो हम जानते हैं जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो अर्थात हमें प्रोटॉन सबसे पहले ज्ञात करने होंगे। तो प्रोटॉन इक्वल टू क्या होता है? Z इक्वल टू पी होता है, है ना। तो Z की वैल्यू कितनी रखी है? बारह, बारह ही प्रोटॉन होंगे और तो फिर बारह ही कितने होंगे? इलेक्ट्रॉन भी होंगे। ठीक है, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी आ गई यहाँ पे? बारह इलेक्ट्रॉन की संख्या आ गई। पूछा है प्रोटॉनों की संख्या, तो जितना परमाणु क्रमांक होता है तो प्रोटॉन होते हैं, तो प्रोटॉन भी बारह होगा। द्रव्यमान संख्या कैसे होंगे? न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉनों का योग, प्रोटॉन कितने रखे हैं? बारह, और न्यूट्रॉन कितने रखे हैं यहाँ पे? छः, तो N plus P equal to अट्ठारह। ठीक है, तो उम्मीद है समझ में आ गया होगा आप लोगों के, ये अच्छे से समझ लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, कंपटीशन लेवल के हैं ये सारे सवाल। ठीक है, शायद नाइन्थ में ही पढ़े हुए आपने इस टाइप के सवाल। कोई तत्व ए प्लस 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 है जिसका परमाणु क्रमांक तेरह है और परमाणु भार छब्बीस है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होगी? देखो ए प्लस का जैसे मान लीजिए एच प्लस आयन लिखा होता है, तो इसका मतलब ये है कि इसमें से एक इलेक्ट्रॉन रिमूव हो चुका है। ठीक है, अब ए प्लस प्लस तीन बार लिखा हुआ है कहीं पर, इसका मतलब ये है थ्री इलेक्ट्रॉन इसमें से रिमूव हो चुके हैं इस आइटम के अंदर से। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर देखेंगे आप तो यहाँ का जो ए का जो परमाणु क्रमांक कितना दे रखा है यहाँ पर, तेरह, ठीक है, तेरह दे रखा है। और यहाँ पर तीन बार प्लस है, इसका मतलब तीन इलेक्ट्रॉन से निकाल देना है, तो कितने बच्चे, दस। तो ये दस क्या है, ये दस है इलेक्ट्रॉनों की संख्या, मतलब टोटल। देखो ए के पास कितने इलेक्ट्रॉन है टोटल, ये दे रखा है तेरह, ठीक है। अब ए प्लस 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 में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी हो जाएगी भाई, तेरह में से तीन घटा दो, कितने बचेंगे, दस इलेक्ट्रॉनों की संख्या बची, दस इलेक्ट्रॉन्स के पास हैं, ठीक है। तो यही आया है, दस इलेक्ट्रॉन्स के पास हैं। प्रोटॉन कितने हो जाएंगे, जितना परमाणु क्रमांक होता है Z equal to P, Z equal to P, जितना परमाणु क्रमांक कितना है तेरह, तो प्रोटॉन संख्या कितना आएगी तेरह, तो प्रोटॉन संख्या आ गई तेरह, ठीक है। अब निकालते हैं न्यूट्रॉनों की संख्या। न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकलेगी, हम जानते हैं होता है formula A M equal to Z plus N. तो यहाँ पे ए एम एटॉमिक मास कितना निकाल चुके हैं हम, एटॉमिक मास दे रखा है यहाँ पे देखो छब्बीस है, कितना देखा है यहाँ पे छब्बीस है, प्लस जेड, जेड मतलब परमाणु क्रमांक कितना होगा यहाँ पे तेरह, प्लस एन। अब एन इक्वल टू कितना हो जाएगा छब्बीस माइनस तेरह इक्वल टू कितने बचेंगे तेरह, ठीक है। तो ये आ गया यहाँ पर न्यूट्रॉनों की संख्या। ऐसे एक फॉर्मूला और देखेंगे क्वेश्चन, कोई द्विऋणायन जिसका परमाणु क्रमांक कितना है, जिसका परमाणु क्रमांक आठ है, कोई द्विऋणायन है जिसका परमाणु क्रमांक आठ है, परमाणु भार सोलह है, तो इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन की संख्या बतानी है। द्विऋणायन का मतलब ये है इस पर दो नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। मान लीजिए ए है परमाणु और इसका जो परमाणु क्रमांक आठ दे रखा है, ठीक है, तो इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी हो जाएगी इसमें, आठ हो जाएगी भाई, ठीक है। अभी है फिलहाल आठ, चलो दोबारा समझ लीजिए। देखो कोई परमाणु मान लीजिए ए है जिसमें परमाणु क्रमांक से कितना है आठ है, ठीक है। अब इसका कैसा कह रहा है द्विऋणायन, द्विऋणायन का मतलब ये दो नेगेटिव चार्ज है इसके ऊपर, तो इसका मतलब ये है आठ में प्लस दो कर दो, कितने हो जाएंगे दस। इस वक्त इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है ऋणायन में, दस इलेक्ट्रॉन है, क्लियर। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी आ गई यहाँ पर, दस आ गई, देखो ये लिख रखा है, ठीक है। और प्रोटॉनों की संख्या कितना हो जाएगी, जितना परमाणु क्रमांक होता है उतने ही प्रोटॉन होते हैं, तो प्रोटॉन हो गए आठ। न्यूट्रॉनों की संख्या आप निकाल लेंगे फॉर्मूले से, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं फॉर्मूला होता है ए एम इक्वल टू कितना है जेड प्लस एन। तो यहाँ पे परमाणु द्रव्यमान दे रखा है, देखो यहाँ पे कितना रखा सोलह, तो यहाँ लिख देंगे सोलह बराबर जेड, जेड मतलब परमाणु क्रमांक आठ प्लस एन, तो एन इक्वल टू क्या जाएगा सोलह माइनस आठ बराबर आठ।
क्लियर? तो ये आ गया आपका न्यूट्रॉनों की संख्या। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी नाभिक में बारह प्रोटॉन और बारह न्यूट्रॉन हैं तो इसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या बताइए। किसी क्वेश्चन समझ लो, कंफ्यूज करने वाला है, किसी नाभिक में बारह प्रोटॉन है और बारह ही न्यूट्रॉन, तो उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या बतानी है। देखो हम जानते हैं किसी नाभिक के अंदर इलेक्ट्रॉन होते ही नहीं है, किसी नाभिक के अंदर न्यूट्रॉन और प्रोटॉन ही तो होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन संख्या कितनी हो जाएगी? शून्य हो जाएगी। थोड़ा कंफ्यूज करने के लिए था ये क्वेश्चन, ठीक है। अब देखो ये कुछ एग्जाम्पल हैं, ये बुक के हैं, तो ये आप स्वयं सॉल्व कर देना क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है। तो ये सॉल्व कर लेना आप अच्छे से, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन नोट कर लेना कॉपी में और उसको सॉल्व करना, ठीक है बच्चों। और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट्स कर बताना, मैं आपको बोर्ड पे सॉल्व करवा दूंगा। तो प्यारे बच्चों वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और चैनल को सभी लोग सब्सक्राइब कर लें। अभी ज़्यादा सब्सक्राइबर नहीं हुए हैं, सात सौ सत्तर हुए हैं, और जब सब लोग सब्सक्राइब कर लेंगे तो जब एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे तो मैं आपको लाइव पढ़ा सकता हूं, क्योंकि जब एक हज़ार सब्सक्राइबर हो जाते हैं तो लाइव पढ़ाने का ऑप्शन आता है। तो ठीक है बच्चों, सभी लोग चैनल सब्सक्राइब कर लो। Okay, bye bye.